अभी यहाँ पर Instagram की रील के सेक्शन के अंदर ये जो Face off का ट्रेंड है वो बहुत ही ज़्यादा वायरल जा रहा है, बहुत ही ज़्यादा ये अभी ट्रेंड कर रहा है। तो जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पर कुछ दिन पहले ये जो वर्ल्ड एक्स रिच बॉय का जो फ़िल्टर था वो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड किया था, बहुत ही ज़्यादा वो वायरल किया था। तो उसी की तरह यहाँ पर ये फ़िल्टर है, उसी की तरह बोल सकते हो ये ट्रेंड है, जिसको आप लोग यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से कर सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पर इस वीडियो को देख लेते हो तो आप लोग को यहाँ पर सिंपली मेरे स्टेप को फॉलो करना है, तो बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से आप लोग इस वीडियो को यहाँ पर बना लोगे एकदम दो तीन मिनट के अंदर। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा प्रॉब्लम आ सकता है आप लोग को कि यहाँ पर आप लोग को दो एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। सबसे पहले फर्स्ट है Capcut एप्लीकेशन और सेकंड है आपका snap vpn। तो snap vpn का जो लिंक होगा वो मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। आप लोग यहाँ पर प्ले स्टोर में जाके भी उसको सर्च कर सकते हो। लेकिन Capcut का जो एप्लीकेशन है वो आप लोग को यहाँ पर प्ले स्टोर के अंदर नहीं मिलेगा और ना ही मैं उसका लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर सर्च मतलब दे सकता हूँ। आप लोग को यहाँ पर सिंपली गूगल में जाके सर्च करना है Capcut APK, तो उसमें से आप लोग यहाँ पर किसी भी वेबसाइट में जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो। या फिर अगर आप लोग को यहाँ पर प्रॉब्लम होता है उसको खोजने में तो आप लोग सिंपली मेरे को यहाँ पर Instagram पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको डायरेक्टली वहाँ पर उसका लिंक प्रोवाइड कर दूँगा। तो इस दोनों एप्लीकेशन को यहाँ पर डाउनलोड करने के बाद आप लोग को क्या-क्या चीज़ करना पड़ेगा तो वो चीज़ बताने वाला हूँ अपने फ़ोन के स्क्रीन में ले जाके। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको यहाँ पर Capcut एप्लीकेशन साथ ही साथ snap vpn का एप्लीकेशन चाहिए होगा, लेकिन अभी यहाँ पर आप लोग को और एक एडिशनल एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है स्क्रीन रिकॉर्डर, ठीक है ना। तो इसका भी लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। अगर आपके पास यहाँ पर इनबिल्ट है तो आप लोग सिंपली उसको भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर snap vpn को ओपन कर लेते हैं। ओपन कर देने के बाद आप लोग को यहाँ पर वर्चुअल लोकेशन में क्लिक करना है और किसी भी एक लोकेशन के साथ आप लोग को यहाँ पर कनेक्शन कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर कनेक्ट हो जाने के बाद, मतलब कि VPN कनेक्ट हो जाने के बाद ही आप लोग को यहाँ पर Capcut के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ओपन कर देने के बाद आप लोग को यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली एक फ़ोटो के सेक्शन में जाके आप लोग को यहाँ पर अपने किसी एक फ़ोटो को चूज़ कर लेना है, ठीक है। हम लोग यहाँ पर सिंपली अपने एडोबी लाइटरूम के फोल्डर में जाके इस वाले फ़ोटो को चूज़ कर लेते हैं, ऐड कर लेते हैं। अब ऐड कर देने के बाद लास्ट में देख सकते हो कि एक वाटरमार्क आ जा रहा है, तो हम लोग इसको यहाँ पर नहीं चाहिए, तो हम लोग यहाँ पर सिंपली इसको डिलीट कर लेते हैं। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, इसी पोर्शन में से आपको यहाँ पर अपने स्क्रीन रिकॉर्डर को ओपन कर लेना है, ठीक है ना। तो उसको आप लोग यहाँ पर ओपन कर लेना, मेरा ये ऑलरेडी ओपन है। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि उसके बाद आपको क्या करना है। अभी आपको यहाँ पर सिंपली इस फोटो के लेयर में इस तरीके से प्रेस करना है और थोड़ा सा नीचे जाके स्टाइल के ऑप्शन में जाना है। उसके बाद आप लोग देख सकते हो कि 3d zoom pro करके एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो आप लोग को सिंपली वहाँ पर टैप कर देना है। तो इस पोर्शन में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो हम लोग को यहाँ पर टाइम दे देना है थोड़ा सा। तो देख सकते हो कि हम लोग का यहाँ पर ये बन के रेडी हो चुका है, ये जो इफेक्ट था वो यहाँ पर डल चुका है, ठीक है। अभी हम लोग यहाँ पर सिंपली टिक मार्क पे क्लिक कर लेते हैं, तो देख सकते हो कि यहाँ पर जो ट्रांजिशन था वो बन के रेडी हो चुका है। अभी आपको यहाँ पर बैक में जाना है, जाने के बाद आपको यहाँ पर एकदम स्टार्टिंग पे आ जाना है, अपने वीडियो के स्टार्टिंग पे, और इफेक्ट के सेक्शन में चले जाना है, वीडियो इफेक्ट में जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पर इस पार्टी के ऑप्शन में चले जाना है, स्क्रॉल करके पार्टी के ऑप्शन में चले जाना है और देख सकते हो कि यहाँ पर लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो आपको यहाँ पर फिर से थोड़ा सा नीचे जाना है। जाने के बाद आप लोग को एक ऑप्शन मिलेगा स्ट्रोब करके, ठीक है। तो आप लोग को सिंपली इसी फिल्टर को यहाँ पर लगा लेना है कुछ इस तरीके से और टिक मार्क पे क्लिक कर लेना है। तो बस इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर फिर से स्टार्टिंग पे आना है अपने वीडियो के स्टार्टिंग पे और इसको अच्छे तरीके से प्ले कर देना है। तो इसी पोर्शन में आपका जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है आप लोग को उसको यहाँ पर बंद कर देना है। तो अभी आप लोगों ने यहाँ पर अपने एकदम स्क्रीन रिकॉर्डिंग को अच्छे तरीके से सेव कर लिया होगा अपने फ़ोन के अंदर। तो आपको यहाँ पर फिर से अपने Capcut के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, न्यू प्रोजेक्ट पे जाना है। जाने के बाद हम लोग को यहाँ पर वीडियो के सेक्शन में चले जाना है। अभी वीडियो के सेक्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली उस स्क्रीन रिकॉर्डर को यहाँ पर ओपन कर लेना है जिसको हम लोगों ने यहाँ पर सिंपली किया था स्क्रीन रिकॉर्ड। तो हम लोग इसको यहाँ पर सिंपली चूज़ कर लेते हैं और ऐड पे प्रेस कर लेते हैं। तो बस अभी आपको यहाँ पर इस पोर्शन में कुछ इस तरीके से एकदम लास्ट के पोर्शन में जाना है। और आप लोगों ने यहाँ पर देखा था कि जब हम लोग यहाँ पर अपने फाइनल प्रोडक्ट को यहाँ पर प्ले कर रहे थे तो आपको यहाँ पर सिंपली उसी पोर्शन में चले जाना है। तो हम लोग यहाँ पर इस पोर्शन में हम लोग यहाँ पर अपने फाइनल प्रोडक्ट को प्ले कर रहे थे। तो आपको यहाँ पर सिंपली इस लेयर में प्रेस करना है और इसी जगह पे आप लोग को स्प्लिट कर देना है, ठीक है। लास्ट में देख सकते हो कि लास्ट का जो बकवास पार्ट रहेगा तो उसको आप लोग यहाँ पर इस तरीके से स्प्लिट करके डिलीट कर सकते हो आसान तरीके से, जो कि हम लोग को नहीं चाहिए, ठीक है ना। और लास्ट का ये जो वाटर मार्क है उसको भी हम लोग यहाँ पर डिलीट कर लेते हैं। अभी आपको यहाँ पर सिंपली एकदम सिंपल बात है कि ये जो फर्स्ट का ये जो पोर्शन है उसको आपको यहाँ पर 14 सेकेंड के अंदर अंदर रखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग इसको यहाँ पर छोटा किस तरीके से करेंगे, तो आपको यहाँ पर इस फर्स्ट के इस लेयर में प्रेस करना है कुछ इस तरीके से, फर्स्ट के पार्ट में इस तरीके से प्रेस करना है, स्पीड के ऑप्शन में जाना है, नॉर्मल के ऑप्शन में जाना है और इसको आप लोग को यहाँ पर इस तरीके से एडजस्ट करना है और देख लेना है कि यहाँ पर आप लोग का किस स्पीड में लाने से आपका ये वीडियो 14 सेकंड का हो रहा है, ठीक है। तो देख सकते हो कि यहाँ पर हम लोगों ने स्पीड को एडजस्ट कर लिया है और आप लोग देख सकते हो कि इसका जो साइज़ है वो यहाँ पर 14 सेकंड हो चुका है। तो अभी आप लोग को यहाँ पर सेकंड पार्ट के साथ कोई छेड़खानी नहीं करना है, जैसा है आपको सिंपली वैसा ही रहने देना है। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर ऐड ऑडियो के सेक्शन में जाना है, एक्सट्रैक्टेड में क्लिक करना है और मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आप लोग को demo video for audio link करके एक लिंक दिया होगा, तो आप लोग को सिंपली उस वीडियो को यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद हम लोग यहाँ पर सिंपली उसी वीडियो को यहाँ पर चूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पर चूज़ कर देने के बाद हम लोग इसको यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। तो देख सकते हो कि यहाँ पर उस वीडियो से जो ऑडियो फाइल था वो यहाँ पर एक्सट्रैक्ट होके इस वीडियो के नीचे लग चुका है। तो अभी आप लोग यहाँ पर सिंपली इस लेयर में प्रेस करके अपने साइज़ को थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो ताकि आपका वीडियो यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा देखने में लगे। इस सेकंड पार्ट में भी सेम चीज़ कर सकते हो, यहाँ पर जूम इन करके अपने वीडियो को थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हो बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से। अब यहाँ पर मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके से एकदम बढ़िया तरीके से ये बन के आ चुका है। तो जैसे कि देख सकते हो कि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा ये देखने में एकदम ओरिजिनल वीडियो की तरह लग रहा है, एकदम स्मूथ यहाँ पर ये वीडियो बन के आ चुका है। तो बस इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर इस वीडियो को बना सकते हो एकदम आसान तरीके से। हाँ, मेरे को पता है कि यहाँ पर मेहनत थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन अगर आप लोग इस वीडियो को यहाँ पर बनाते हो तो बहुत ही ज़्यादा ये चांसेस है कि आपका वीडियो यहाँ पर वायरल जाएगा। अभी हम लोग यहाँ पर सिंपली इस एरो के सेक्शन में क्लिक करके अपने वीडियो को एकदम एच डी क्वालिटी में एक्सपोर्ट कर लेते हैं बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से। तो बस ये था वीडियो, होपफुली आप लोग को वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।